टाइम्स मजाब देखने वाले तमाम प्यारे प्यारे दश्कों का बहुत बहुत स्वागत है वेलकम नमस्ते आदाब सरशेकाल आप हमेशा ही सोचते होंगे मैं हर एक लाइंग्विज में आप सभी को ओनर क्यों करती हूँ क्योंकि अगर हम बात करें हमारी पॉलिवूड इंडस्ट्री की तो पॉलिवूड इंडस्ट्री में जितनी भी मूवी रिलीज होती हैं उनके जितने भी करेक्टर्स हैं वो वर्ड वाइट हर एक रिलीजिन के लोगों पर एक अलग सी चाप छोड़के जाते हैं और पंजाबी इंडस्ट्री में हमेशा ही एक बेहत खुबसूरत मूवी का इंतिजार करते हैं मैं तो परसनली बहुत जादा करती हूँ होफुलि आप सब भी करते होंगे पीछे देख लीजिए बैनर आपके सामने है एक पेहद खुबसूरत मूवी रिलीज होने चारी है 9th of September को तेरी मेरी गल बन गई हसाईगी कॉमेडी है रोमांटिक मूवी है बहुत ही प्यारी सी मूवी है प्रीती सब्रू जी आपको नजर आएंगे काफी टाइम बाद और हमारे साथ इतनी प्यारी इतनी खुबसूरत नी गौर्जेस एक्टरस है जिने आप पहले भी काफी सारी पंजाबी मूवी में देख चुके है ज़त मैं पहला कही थी कि मेरी ममेथी स्कूल परदी सी लुद्याना में बहुत पसादा मैम आप इंडियन काइन एक्टरस है तो अगर हम आपको आज परस्नली फर्स्स ताइम आपसे मिल रहे हैं नीरू मैम से हम कॉफी बार मिल चुके हैं का निए तो मैम आप बिलकुल इक डिफरेंट अर्मी लुक्स में अजहरा रहे हैं तो हम क्या देख ताहिएं कि आप जब अपने मुवी उसमें प्रफेशनल लाइन में आते हैं तो बिलकुल ही डिफरेंट ना था है कैसे? कैसे, पता नहीं, I guess पाता, अचला है परजे तुसी दी, I guess, you would look different too, तूना, I think it's just because camera दी गळा, सारे तोरे जी different लग दी, I guess, और भी बहुत जदा यांग, मतरब जासे हमें, तोरे स्कुल स्टुटेंट की तरह लग रहे हैं, thank you so much, I guess, maintain and healthy and positive mind and किसे दे बारे बुरान ना सोचना पॉजिटिविटी एंद तो आप दोनों सिस्टर सी एक जयते हैं क्योंकि हम जितने भी आपके हमेशा कोई ट्वीट देखते हैं तो हमेशा आपकी यह बात होती है कि अपने आपको मैंटेन करना एक बहुत प्लस पॉइंट है आज की देट करेक्टर प्ले किया था और उसके बार बीटी प्यारी बेरी मूविज दी हैं मैं किस तरीकेचे लगता है पॉलिवूड इंडस्ट्री ने कितना ग्रों कर लिया पॉलिवड इंडस्ट्री था हैं इस माइ फर्स लव एं लास्ट लव एं नहीं में नू देखिके बहुत जो फिल्म्स ओने दे जो बाहर आ रहे हैं, I've seen some trailers of her upcoming work, बहुती interesting projects, so वधिया, के you know, the Hollywood industry is growing. मैं अगर आपके sister के बात करें, एक बहुत एक मुकाम हासिल कर चुके हैं, वो इंडेस्ट्री में आप भी उसी track पे जल चुके हैं, काफी appreciate करते हैं आपको यहां के लोग Punjabi viewers की रूबीना मैम से नीरू मैम की तरह दिखते भी हैं, and role भी character भी उसी तरीके के play करते हैं, मैं कभ मैं आपको टीच करते हूं कि किस तरीकाइट करना हैं, obviously as a big sister, बड़ी पेरा मेरी हैं, so guide हैं, but मैं आपको दीचिजिजिए खुद लेनिया, I am an adult, but you doesn't look like, thank you, forever young, you are looking very elegant in these Punjabi, thank you so much, मैं आपको पसंदा पर मैंनु वेस्टर्न कोल्स भी बहुत पसंदा हैं, I just fashion, I love fashion, and that's great. मैं इस मुवी की पात करते हैं, इतने सारे हमने आपे स्टार कास देखी हैं, प्रिधी सप्रू मैं काफी टाइम बात इन्होंने कमबाग की एंडस्ट्री मैं, कैसा एक्स्पिएंस पर अप्रामा आम के साथ? बहुत बदी लगया, personal experience was great. मेरी बहुत एवड़ी गाला के मिनु, I got to share a screen space with Gugu Gil sir, and it's Akhil's debut, and he's done a very good job, he's one of my favorite singers, but as a debut, I think he's done a great job. अप्रामा आम के साथ? अजी, oh he Akhil, because on another debut, right? इसे कहते हैं, हम normally Pollywood industry में देख रहे हैं, singers जब एक्टर बनके सामने आते हैं, तो बहुत सक्सेस्फुल हो रहे हैं इस इंडस्ट्री, हाँ जी, that's good, बदिया गाला ना, के सारे सारे सक्सेस्फुल हो रहे हैं, so जो भी किसमच लिख्या हो, आज आपका schedule बहुत बीजी है, हम बिल्कुल time wasting करेंगे, एक appealing सा मैसे, सारे Punjabis को इस मुवी के regarding क्या देना जाएंगे, पस यह कहूंगी, कि जदो time मिलूगा, September 9 नो जाके film देखियो, तेरे मेरी गल्बन गई, बहुत ही प्यारी फिल्मा, family फिल्मा, और बहुत प्यारी गाने, and please go watch, आपने देखा, हमने आपको मिलवाया पंजाबी मुवी, जो आने वली मुवी है, तेरी मेरी गल्बन के, उनकी स्चार कर्स्ते, जो अज मुवी प्रमोशन के लिए, यहां स्पेशल लिध्याना पहुंचे, हमने आपको मिलवाया, नीरू बाजवा के यंगर सिस्टे, रू 9 अफ सेप्टेमबर को नियर बेट एटर्स में अपने फामिली से साथ जाके इस मुवी को जरूर एंजोए कीजिए,